अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का cooking with aps में। आज मैं बना रही हूँ pulao. इसके लिए मैंने लिया है तीन कप चावल। इसे धुलकर इसका पानी सारा निकाल दिया। ये छोटे चावल हैं, अगर पानी में ज़्यादा रहेगा तो टूट जाएगा। आप लंबे चावल में भी बना सकते हैं। जितना चावल है उसका डबल पानी लेना है। जैसे तीन कप मैंने चावल लिया तो छः कप पानी लेना है और इस पानी को अच्छे से उबाल लेना है। आप जिस कप से मेज़र कीजिए चावल, उसी कप से डबल पानी ले लीजिए। यहाँ पर एक प्याज लेना है और इसे बारीक कटिंग कर लेना है। चलिए अब शुरू करते हैं बनाना। यहाँ पर एक पैन फ्लेम पर रख देना है, फ्लेम को ऑन कर देना है और इसमें मैंने ऐड किया है पाँच टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। जब ये गर्म हो जाए तो इसमें प्याज ऐड कर देना है। तो देखिए यहाँ पे प्याज मैं ऐड कर रही हूँ और इसे चलाते हुए पकाना है। इसका कलर ब्राउन करना है। प्याज को बिल्कुल क्रिस्पी फ्राई करना है। ये प्याज अब रेडी होने वाला है तो इसको चलाते हुए कुक करना है ताकि प्याज में दो कलर ना आए। और यहाँ पे बहुत ध्यान से प्याज को फ्राई करना पड़ता है, नहीं तो प्याज अच्छे से फ्राई नहीं हो पाते हैं। यहाँ पर फ्लेम को स्लो रखना है, अगर मीडियम और हाई रहेगा तो प्याज जल जाएगा। ये pulao बहुत कम चीज़ों से बनता है मगर बहुत मज़ेदार और टेस्टी होता है और इसे बनाना भी बहुत इजी है। ये प्याज हो गया है तो इसे मैं दूसरे बर्तन में निकाल लेती हूँ और इसी तेल में हमें कुछ मसाले ऐड करने हैं, खड़े मसाले। एक दालचीनी एक इंच का है, एक काली इलायची है, एक छोटा जावित्री है और तीन हरी इलायची है, तीन लौंग, छः से सात काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच कटिंग किया हुआ अदरक है, एक छोटा चम्मच शहजीरा और एक तेज़पात ऐड करना है। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसे चलाते हुए कुक करना है। जब ये तड़कने लगे तो इसमें चावल ऐड कर लेना है। तो देखिए यहाँ चावल ऐड कर रही हूँ। इसे करने के बाद एक से डेढ़ मिनट तक मैंने इस तेल में कुक किया है। तो ज़्यादा कुक ना करें, सिर्फ एक से डेढ़ मिनट।
इस pulao को चिकन करी, मटन करी, जिस चीज़ में आप खाइए ये बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगता है। इसे खाने के बाद बिरयानी भूल जाएंगे आप लोग। ये चावल कुक करते हुए एक से डेढ़ मिनट हो चुके हैं, तो इसमें अब पानी ऐड करना है। ये गर्म पानी है, मैंने आपको बताया था कि पहले पानी को उबाल लेना है। पानी ऐड करने वक्त बहुत ख्याल रखना है, ये पानी बहुत गर्म होता है तो इसमें बहुत जल्दी उबाल आने लगता है, तो अच्छे से इसमें ऐड करना है और फ्लेम को बिल्कुल स्लो करके ऐड करना है। पानी ऐड करने के बाद इसे हल्के हाथों से चला लेना है। पसंद के मुताबिक नमक ऐड करना है, जितना आपको पसंद है नमक उतना ऐड करें। मैं इसीलिए नमक नहीं बताती हूँ, बहुत घर में है कि ज़्यादा पसंद करते हैं, बहुत घर में होते हैं कि कम पसंद करते हैं। इसे ढककर मैंने सिर्फ एक मिनट के लिए कुक किया। आप लोगों को दिखाने के लिए मैं इसे खोल के दिखा रही हूँ कि देखिए ये अच्छे से चावल पक रहे हैं। फिर इसे मैं ढककर कुक करूँगी पानी सूखने तक। तो देखिए यहाँ पर मैंने ढक दिया है और यहाँ पर ढक कर बिल्कुल स्लो आंच कर दिया था और इसका टेक्सचर इस तरह से दिख रहा है। अब इसे जैसे बिरयानी में दम लगाते हैं इसी तरह से यहाँ पे दम लगाना है। इसे ढककर 10 मिनट के लिए दम लगाना है। फ्लेम बिल्कुल स्लो होना चाहिए। यहाँ पर मैंने एक कप में दो चुटकी रंग लिया है, ये रंग है लेमन येलो, और इसमें ऐड करना है तीन से चार बूंद केवड़ा एसेंस। अगर केवड़ा एसेंस नहीं है तो केवड़ा जल ऐड कर लीजिए और एक चम्मच पानी ऐड करके इसे मैं मिक्स कर लूँगी। इसे चावल में ऐड कर देना है। तो यहाँ पे 10 मिनट के बाद मैं इसका ढक्कन खोल रही हूँ और इस देखिए चावल कितना अच्छा दिख रहा है और इसमें वो कलर ऐड कर दूँगी। तो इसमें कलर को ऐड कर दीजिए और थोड़ी फ्राई अनियन ऐड कीजिए और थोड़े से प्याज को आपने बचाना है, बचा लीजिए गार्निशिंग के लिए। इसे ढककर सिर्फ दो मिनट के लिए मैं कुक करूँगी, उसके बाद फ्लेम को ऑफ कर देना है। ये देखिए pulao बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसके चावल बिल्कुल खिले खिले हैं। आप दाने देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। इसे डिश आउट कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने डिश आउट कर लिया है। ये pulao रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।